WBC यानी वाइट ब्लड सेल, जिसको ल्यूकोसाइट भी कहते हैं, यह रंगहीन होता है क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता। WBC की संख्या आठ हज़ार से दस हज़ार मिलीमीटर क्यूब होता है। WBC और आरबीसी का अनुपात छः सौ वन होता है। WBC का कार्य रोगों से सुरक्षा प्रदान करना। WBC में न्यूक्लियस पाया जाता है। WBC का निर्माण अस्थि मज्जा एवं लिम्फ नोड में होता है। WBC का जीवन काल पुराना वाला WBC का दो से चार दिन और जो नया WBC बनता है उसका जीवन काल दस से बारह दिन। WBC दो प्रकार के होते हैं, एक हो गया ग्रेनुलोसाइट, दूसरा एग्रेनुलोसाइट। ग्रेनुलोसाइट में तीन प्रकार का होता है, न्यूट्रोफिल्स, इसिनोफिल्स और बेसोफिल्स। और एक ग्रेनुलोसाइट में का दो, लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। अब न्यूट्रोफिल्स को देखते हैं। न्यूट्रोफिल्स का काम रोगाणुओं को नष्ट करना और इसिनोफिल्स का काम एलर्जी संबंधित बीमारियों को ठीक करना और बेसोफिल्स का काम हेपरिन नामक यौगिक का निर्माण करना। अब मोनोसाइट, मोनोसाइट WBC का सबसे बड़ा भाग है। यह शरीर में रोगाणुओं का भक्षण करता है। मोनोसाइट दो प्रकार का होता है। उसके बाद लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट रोगों से लड़ने के लिए एंटीबॉडी का निर्माण करता है। लिम्फोसाइट दो प्रकार का होता है। टी लिम्फोसाइट, इसका निर्माण थाइमस यानी चेस्ट के बीच में होता है, जिसके द्वारा एंटीबॉडी का निर्माण किया जाता है। टी लिम्फोसाइट द्वारा एंटीबॉडी का निर्माण किया जाता है। बी लिम्फोसाइट, इसकी खोज फैब्रिसियस ने की थी। बी लिम्फोसाइट चिकन के बुरसा में पाया गया, इसलिए इसे बी लिम्फोसाइट कहा गया। बी लिम्फोसाइट का काम एंटीबॉडी का डेवलपमेंट करना। लिम्फोसाइट की कुल संख्या 20 से 40 परसेंट होती है। WBC का अधिक मात्रा में बनना ल्यूकेमिया कहलाता है, जिसे रक्त कैंसर भी कहते हैं। एड्स एड्स टी लिम्फोसाइट सेल को नष्ट कर देते हैं, जिससे एंटीबॉडी का निर्माण बंद हो जाता है। इस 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 स्थिति को एड्स कहा जाता है। एड्स जो है एचआईवी वायरस से होता है। इसका full form acquired immuno deficiency syndrome. AIDS में शरीर किसी भी रोग से लड़ने में असमर्थ हो जाता है। एड्स के वायरस में अनुवांशिक पदार्थ के रूप में आरएनए पाया जाता है। एड्स विषाणु का निर्माण प्रोटीन तथा न्यूक्लिक एसिड से होता है, जिसमें आवरण का निर्माण प्रोटीन द्वारा होता है, जबकि न्यूक्लिक एसिड अनुवांशिक पदार्थ के रूप में मौजूद होता है। जिस वायरस में आरएनए अनुवांशिक पदार्थ के रूप में मौजूद होता है उसे रेट्रोवायरस कहा जाता है। इसके द्वारा असाध्य रोग उत्पन्न होते हैं। AIDS virus polio. AIDS virus के टेस्ट के लिए ELISA test, RIPA test, western blot test किया जाता है। ल्यूकोसाइटोसिस में WBC की संख्या बढ़ जाती है और ल्यूकोपेनिया में WBC की संख्या घट जाती है। और ल्यूकेमिया में WBC की संख्या अनियंत्रित रूप से बढ़ने लगती है, जिसके कारण आरबीसी का निर्माण बंद हो जाता है। यह स्थिति ल्यूकेमिया के नाम से जानी जाती है। इसे साधारण भाषा में ब्लड कैंसर कहते हैं। शरीर में कैंसर उत्पन्न होने का कारण।